Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 23 application form के रिगार्डिंग सारी प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि application form की जो लास्ट डेट है वो भी क्लोज हो चुकी है। इसके बाद में जो करेक्शन विंडो है वो भी क्लोज हो चुका है। अभी इसमें दो ही प्रोसेस बाकी हैं, एक नीट 23 का admit Card आना एग्जाम के लिए और दूसरा एग्जाम सिटी का अनाउंसमेंट, यानी NTA द्वारा सबसे पहले आपका एग्जाम कहां होगा उस एग्जामिनेशन सिटी का अनाउंसमेंट किया जाएगा और उसके बाद में admit Card जारी किए जाएंगे। अगर हम पिछला प्रोसेस देखते हैं NTA का, 22 का, 21 का, 20 का, तो इसमें यह देखा गया है कि जो admit Card है नीट की एग्जाम के लिए वो एग्जाम डेट से पांच दिन पहले जारी किए जाते हैं। admit Card पांच दिन पहले का मतलब है सेवंथ ऑफ मई 23 को एग्जाम है नीट का, तो ये second मई 23 को ये admit Card जारी होने की पॉसिबिलिटी है। इसके बाद में फर्स्ट मई 23 को ये नोटिस आ जाएगा कि ये admit Card कब जारी होंगे। admit Card जारी होने से पहले हमें एग्जाम सिटी की इंफॉर्मेशन दी जाती है। NTA द्वारा इंटीमेट किया जाता है कि आपका नीट का एग्जाम कौन सी सिटी में होगा। तो ये जो एग्जामिनेशन सिटी की इंफॉर्मेशन है ये 20 से लेके 25 अप्रैल 23 तक NTA द्वारा इंटीमेट करने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। आपको जैसा पता है सेवंथ ऑफ मई 23 को एग्जाम है, दो बज के पांच बज के बीस मिनट तक ये एग्जाम है, यानी थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट्स का ये एग्जाम है। तो आपको पहले इस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करनी है और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, मैं ये ईश्वर से कामना करता हूं। जैसे ही ये admit Card रिलीज होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और जैसे ही एग्जाम सिटी की इंफॉर्मेशन का पता लग जाएगा हम आपको उस समय इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। नीट रिलेटेड, mbbs कर रहे हैं स्टूडेंट रिलेटेड जितनी भी सारी इंफॉर्मेशन है आपको हमारे चैनल पर ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन मिलेंगी। तो मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।